जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो हम लोग जो NCERT के जो जो बैच हम लोग का जो स्टार्ट हो चुका है, तो ये चैप्टर नंबर जो हम लोग का सेवन है, ठीक है, इसमें हम लोगों ने कहाँ तक स्टडी कर लिया है, तो इसमें हम लोग जो है मौर्य के बारे में पढ़ चुके थे और मौर्य में जो सम्राट अशोक के बारे में दिया हुआ था, जो अशोक से जुड़ी जो कुछ बातें हैं, कुछ शिलालेख हैं और जो ये स्तंभ है, तो स्तंभ के बारे में हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है। और जो है अशोक के साम्राज्य में और मौर्य के साम्राज्य में, ठीक है, कौन कौन से जो प्रमुख जो राज्य रहे हैं, तो उन चीज़ों को भी हम लोगों ने देखा। तो इसके बाद हम लोग को क्या देखना है कि आखिर जो है अशोक जो है एक महान सम्राट कैसे है, ठीक है। ये स्टोरी भी हम लोगों ने देखा कि राजधानी में सम्राट की जो भी कहानियाँ हैं। देखिए, अशोक एक अनोखा सम्राट। अशोक मौर्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था, ठीक है। वह ऐसे पहले शासक थे जिन्होंने अभिलेखों द्वारा जनता तक अपने संदेश पहुंचाने की कोशिश की। अब देखिए, यहाँ पर जो अशोक को महान कहा गया है, तो आखिर जो है अशोक एक अनोखा सम्राट कैसे, क्यों, कैसे था, ठीक है। इसके पहले क्या हुआ करता था ना कि जो अशोक के पहले जो सम्राट हुआ करते थे, जो राजा हुआ करते थे, तो उनके पास जो है इस अशोक के जैसा जो है नीतियाँ जो है नहीं हुआ करती थी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि अशोक ने क्या किया कि जो है अपनी बात जो है जनता तक पहुंचाने के लिए शिलालेख बनाए। शिलालेख मतलब मैं बता दूं, जैसे कि मान लीजिए एक चौकोर पत्थर है, ठीक है, और इसमें जो है कुछ नियम कानून है जो जनता के बीच में ऐसे, जैसे शिलालेख मतलब समझ रहे हैं ना, जैसे कि जो शिलान्यास होता है, अभी कोई पुल आपके गांव में अगर पुल निर्माण हो रहा होगा तो उसमें लिखा रहता है, उसके फर्स्ट स्टार्टिंग में है ऐसे बनाकर जो है उसमें एक दीवार जैसे बनाकर उसमें लगाया जाता है। तो वही चीज़ जो है उस समय जो है अशोक ने पहली बार किया। और अशोक जो है शिलालेखों के माध्यम से अपने जो है संदेश जो है वह जनता तक पहुंचाता था, ठीक है। और जो है नगर के मुख्य द्वार पर या कोई मुख्य केंद्र हुआ करता था तो उस जगह जो है इन शिलालेखों को लगाया जाता था। अशोक के जो ज़्यादातर जो अभिलेख है ना, ये जो अभिलेख हैं, ठीक है, तो अभिलेख क्या होता है, एक चौकोर पत्थर मान लीजिए और उस पत्थर पर जो है कुछ जो है निर्देश लिखे हुए हैं, कुछ नियम लिखे गए हैं कि जो है इस राज्य के जैसे नियम होता है ना, जैसे हम लोग का संविधान है उस तरह। और जैसे मान लीजिए राजा कुछ जो है जनता से कुछ कहना चाहता है तो मान लीजिए वो कितने लोगों से कह पाएगा, लेकिन क्या करता है अभिलेखों के माध्यम से कि वही अभिलेख जो है एक ही टाइप का अभिलेख बनवाकर उसको जगह जो है अपने जो है अपने साम्राज्य में जगह जगह मुख्य नगरों के द्वार पर लगवाता था, जिससे जनता पढ़कर समझती थी उस नियमों को, ठीक है। अशोक के जो अभिलेख है ना वो किस भाषा में है, तो ज़्यादातर जो अभिलेख हैं वो प्राकृतिक भाषा में है और ब्रह्मलिपि में भाषा जो है ब्रह्मलिपि में है, ठीक है ना, यानी ब्रह्मलिपि भाषा में है, ठीक है। अशोक का कलिंग युद्ध, अब अशोक का कलिंग युद्ध भी जो है आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो अशोक का जो है कलिंग युद्ध क्या है, तो कलिंग जो है, कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है, यानी जो उड़ीसा का जो तटवर्ती जो हिस्सा है ना उसको क्या कहा गया है, तो कलिंग कहा गया है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, यानी कलिंग के लिए क्या हुआ, जैसे हम लोग का ये मान लीजिए ये भारत है, ठीक है, तो ये यहाँ पर जो है उड़ीसा का जो क्षेत्र है यही कलिंग हुआ करता था और यहाँ पर क्या था, मौर्यों का साम्राज्य था और यहाँ पर पाटलिपुत्र था, ठीक है ना। तो इसने क्या किया कि जो है कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा, लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खून खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वितृष्णा हो गई। उन्होंने निर्णय लिया कि वे भविष्य में कभी युद्ध नहीं करेंगे। अशोक जो है एक सम्राट, एक जो अशोक जो सम्राट हैं, एक जो इन्हें जो है महान जो शासक कहा गया है, ये जब अपना जो साम्राज्य विस्तार कर रहे थे तो उसी श्रेणी में उन्होंने क्या किया, ये कलिंग नाम के एक राज्य पर आक्रमण किया और यहाँ से युद्ध करा उसको जीतने के लिए। और उस युद्ध में क्या देखा इन्होंने कि यहाँ पर जो है लाखों लोग ऐसे मर गए हैं, लाखों लोग उसके जो है ऐसे खून बह रहे हैं, किसी के रिलेटिव मरे हैं, सब लोग रो बिलख रहे हैं। उसके बाद से ये जो बातें हैं ना, ये, ये जो दृश्य है वह अशोक को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और अशोक जो है उसी समय निर्णय लेता है कि वह अब युद्ध नहीं करेगा और भविष्य में भी कभी युद्ध नहीं करेगा और उसकी आने वाली पीढ़ियाँ भी अब युद्ध नहीं करेंगे। इसके लिए क्या करता है, वह शिलालेख भी लिखवाता है और अपने शिलालेखों में लिखता है कि हमारे आने वाली पीढ़ियाँ भी युद्ध नहीं करेंगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक शिलालेख वहाँ पर देख लेंगे क्या है, कलिंग युद्ध का वर्णन करता हुआ अशोक का अभिलेख। यानी अशोक क्या करता है, अभिलेख के माध्यम से जो है जो कलिंग युद्ध का वर्णन करता है और वहाँ से कुछ निर्देश देता है, दिशा निर्देश देता है <clears throat> जिसे जनता पढ़ती है और उसके आने वाली पीढ़ियाँ पढ़ेगी। तो यहाँ पर देखते हैं क्या बात है। अपने एक अभिलेख में अशोक ने यह बात कही है। अशोक ने अपने अभिलेख में, उसका एक अभिलेख है तो उसमें क्या बातें कही है वो अपनी बातें बता रहे हैं। लगभग डेढ़ लाख लोग बंदी बना लिए गए। जो कलिंग युद्ध हुआ उसमें क्या हुए कि जो है लगभग लगभग डेढ़ लाख जो है लोग बंदी बना लिए गए। एक लाख से जो है एक लाख से भी ज़्यादा लोग मारे गए। इसमें मतलब एक लाख से भी अधिक लोग क्या हुए, मर गए। इसमें इससे मुझे अपार दुख हुआ, ठीक है। यानी अशोक को जो क्या हुआ, इससे बहुत दुख हुआ क्योंकि जो है लाखों लोग मर गए, लाखों लोग जो है बंदी बना लिए गए, लाखों लोग जो है अप, जो है अपने रिलेटिव को खो दिए। तो ये सारी चीज़ देखकर जो क्या है अशोक जो है दुखित होता है। जब किसी स्वतंत्र देश को जीता जाता है, यह अशोक लिख रहा है, तो लाखों लोग मारे जाते हैं और बहुत सारे बंदी बनाए जाते हैं। इसमें ब्राह्मण और श्रमण भी मारे जाते हैं। समझ रहे हैं? यानी कहीं भी आज भी युद्ध होता है, जैसे कि आज हम लोग युद्ध देख रहे हैं कि अभी हम लोग के हाल ही में आपने क्या देखा, जैसे कि जो युद्ध हो रहा है इसराइल में और हमास में, तो ये सारी सिचुएशन क्या है, इससे कोई कोई फ़ायदा तो होने वाले नहीं है। इससे प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि जो है मानवता का हनन हो रहा है, बहुत सारे लोग डेली डेली अपना जान गंवा रहे हैं। कैसे हम लोगों ने रूस यूक्रेन में देखा है, कैसे जो है यहाँ पर जो है मानवीय घटनाएँ हुई हैं, जैसे कि एक अमानवीय घटना, इसमें लोगों के कितने सारे लोगों की जाने गई हैं और भी युद्ध ये थम नहीं रहा है। तो वही यहाँ पर बात कर रहा है कि जैसे जब अशोक युद्ध किया तो उसमें क्या हुआ है, लाखों लोग मर गए हैं, लाखों लोग के रिलेटिव मर गए हैं, सब लोग एक दूसरे से बिछड़ गए हैं, खून खराबा हुआ। तो इसके बाद से जो है यह बहुत परेशान हुआ था अशोक, तो उसी में ही अपने में लिखता है।
जो लोग अपने सगे संबंधियों और मित्रों को बहुत प्यार करते हैं तथा दासों और मृतकों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी ये, वो भी जो है युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रियजनों को खो देते हैं, ठीक है। इसलिए मुझे पश्चाताप हो रहा है। अब मैंने धम्म पालन करने एवं दूसरों को इसकी शिक्षा देने का निश्चय किया है। किसका पालन की बात कर रहे हैं? धम्म। धम्म जो है यानी जो है बौद्ध के जो नियम होते थे उन्हीं को धम्म कहा जाता था। तो यानी बौद्ध धम्म को जो है अपनाने की बात कर रहे हैं। मैं मानता हूँ कि धम्म के माध्यम से लोगों का दिल जीतना बलपूर्वक विजय पाने से ज़्यादा अच्छा है। अशोक यहाँ पर कह रहा है कि मैं क्या करूँगा कि जो है अब अशोक का यहाँ से मानना बदल गया और वो कहने लगा कि मैं जो है अब क्या करूँगा कि जो है युद्ध जो है मतलब किसी को, किसी पर कब्जा करने के लिए, ठीक है, किसी पर कब्जा करने के लिए युद्ध से अच्छा चीज़ क्या है, आप उससे प्यार करिए, उसका जो है दिल जीत लीजिए, ठीक है। तो ये जो है अशोक बात कर रहा है कि मतलब वो काट मार युद्ध की जो है बात नहीं करता है और अब यहाँ से बात कर रहा है धम्म की, यानी लोगों में प्यार जगाने की बात कर रहा है और इसी की प्रचार करने की बात कर रहा है, ठीक है। मैं यह अभिलेख भविष्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उत्कीर्ण कर रहा हूँ, यानी इसलिए जो इस पर लिख रहा हूँ कि मेरे बाद मेरे बेटे और पोते भी युद्ध न करें। यानी अशोक इसमें लिखता है कि हमारे आने वाली पीढ़ियाँ भी युद्ध नहीं करेगी। इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि धम्म को कैसे बढ़ाया जाए। यानी यह अपनी पीढ़ियों से जो है गुजारिश कर रहा है इस अभिलेख के माध्यम से कि उनकी जो आने वाली जो पीढ़ियाँ रहेगी वो क्या करेगी, वो भी धम्म को अपनाएगी और धम्म का प्रचार करेगी। अब देखिए धम्म का संस्कृत शब्द क्या है, धर्म, ठीक है, मतलब जो है धम्म जो है संस्कृत शब्द जो है धर्म का प्राकृतिक रूप है, ठीक है। तो आप यहाँ से देख लेंगे धर्म और धम्म एक ही है, ठीक है। अब यहाँ पर दिया है कि अशोक का जो है धम्म क्या था, जो अशोक अपने धम्म की बात कर रहा था। यहाँ पर एक फिगर देख लें, उत्कृष्ट पालिश वाले पत्थर की मूर्ति को देखो, ठीक है, यह उस मूर्ति को जो है देखने को बता रहे हैं, ठीक है। यह बिहार के रामपुरवा में मिले एक मौर्यकालीन स्तंभ का हिस्सा है। अभी इसे राष्ट्रपति भवन में रखा गया है। यह उस समय की मूर्ति कला का एक नमूना है। यानी जो है मौर्योत्तर काल में ये जो कहाँ से मिला है, मौर्यकालीन से, यानी मौर्यों के समय से मिला है। तो ये जो मूर्तियाँ जो है ना, ये जो आपको मिल रहा है, ये मूर्तियाँ कहाँ से मिली है, तो मौर्य के समय से मिली है। तो आप इसे याद रखेंगे। ये आज के समय जो है कहाँ रखा गया है, तो राष्ट्रपति भवन में। ये आपको देख रहे हैं यहाँ पर उल्टा कमल बना हुआ है, हम लोगों ने देखा इसके पहले। तो यहाँ पर देख लेंगे हम लोग जो है कि अशोक का धम्म क्या था।
अब देखिए, अशोक के धम्म में यानी अशोक के धर्म में किसी देवता की पूजा अथवा किसी कर्मकांड की आवश्यकता नहीं थी। यानी ये जो है इसमें किसी कर्मकांड की जो है आवश्यकता नहीं थी, यानी किसी को यज्ञ नहीं करना है, कोई बैठकर हवन नहीं करना है, इसकी बात कर रहा है। और किसी लोगों को ठगना नहीं है, ऐसा झूठ बोल कर कि जो है इसको अपना लीजिए, उसको अपना लीजिए, ठीक है। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवहार की शिक्षा देते हैं, वैसे ही उनका कर्तव्य था कि प्रजा, ठीक है, प्रजा को निर्देश है, निर्देश दें, ठीक है। यानी जो है अपनी प्रजा को जो है अशोक क्या मानते थे कि सब हमारे क्या हैं, एक पुत्र हैं और मैं इनका संरक्षक हूँ यानी पिता हूँ, ठीक है, और मैं इन लोगों को क्या करूँगा, एक व्यवहारिक शिक्षा दूंगा, ठीक है। वे बुद्ध के उपदेशों से भी प्रेरित हुए थे, यानी जो बुद्ध का जो उपदेश हम लोगों ने पढ़ा भी इसके पहले, तो जो बुद्ध के जो उपदेश रहे हैं, ठीक है, तो बुद्ध के उपदेश, उपदेश से क्या हुए, ये प्रेरित हुए थे। ऐसी कई समस्याएं थी जिनके लिए उनमें संवेदना थी। उनके साम्राज्य में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग भी थे। यानी अशोक के साम्राज्य में क्या मिलते हैं हम लोगों को कि जो है बहुत सारे ऐसे भी लोग थे ना, जैसे कि, अ, मतलब एक जो है उनके साम्राज्य में कई तरह के जो लोग थे जो कई तरह के देवी देवताओं को, धर्मों को मानते थे, समझ रहे हैं। इससे कई बार टकराव पैदा हो जाता था, ठीक है। जानवरों की बलि चढ़ाई जाती थी, दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवहार भी किया जाता था। इनके अलावा परिवार में व पड़ोसियों के बीच भी झगड़े होते रहते थे। अशोक ने यह महसूस किया कि इन समस्याओं का निदान उनका कर्तव्य है। यानी अशोक जो है अपने आप को क्या मानने लगे कि अशोक जो है मतलब जो, जो डाइवर्सिटी से जो झगड़ा हो रहे हैं, यानी जो धर्म को लेकर, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे जो धर्म के जो है बहुत सारे डाइवर्सिटी रहेगी तो वहाँ पर क्या होगा, झगड़ा भी होंगे थोड़े। आज भी तो देखने को मिलते हैं, जब शासक सही नहीं रहेगा तो झगड़ा तो होगा ही। तो वही बात यहाँ पर भी बताया जा रहा है। इसलिए उन्होंने धम्म महामात, ठीक है, महामात नाम के अधिकारी की नियुक्ति की, जो जगह जगह पर धम्म की शिक्षा देते थे। यानी अशोक ने क्या किया कि अपने जो है राज्य में जो रह रहे लोगों के लिए उसने क्या किया, ऐसे जो, जो है मतलब मजदूरों के लिए, अन्य सभी लोगों के लिए क्या किया उसने, एक जो है धम्म के लिए महामात्य यानी जो है धर्म गुरु एक जो है नियुक्त किया। और उसका काम क्या था, जगह जगह पर जा करके धम्म की शिक्षा देना। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवा दिए। इसके बाद अशोक ने क्या किया, इस धम्म को जो स्तंभ बनाया तो उस स्तंभों में भी जो है देखने को मिलता है, और जो शिलालेख बनाया उस शिलालेखों पर भी देखने को मिलता है। अधिकारियों को यह निर्देश दिया कि वे राजा के संदेश का जो है संदेश को उन लोगों को पढ़कर सुनाएं।
जो खुद पढ़ नहीं सकते थे। यानी अशोक ने उन लोगों तक भी अपनी बात पहुंचाने की कोशिश की जो पढ़ लिख नहीं समझ नहीं सकते थे, जो मतलब एक तरह से आप अनपढ़ कह सकते हैं, जो है असाक्षर का मतलब जिनके पास जो है साक्षरता बिल्कुल नहीं थी, तो उनको भी क्या करें कि जो जो अधिकारीगण है ना, वो क्या करें कि जो है धम्म की जो बातें हैं, वो जो उपदेश हैं, उसे जो संदेश है जो राजा के, उसे अपनी बातों में कहकर उनको सुनाएं, ठीक है। अशोक ने धम्म के विचारों को प्रसारित करने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस में दूत भेजे। इसने क्या किया कि जो है अपने धम्म को प्रसारित करने के लिए क्या किया इसने कि जो सीरिया में, मिस्र में अपने दूत भेजे। उन्होंने सड़कें बनवाई, कुएं खुदवाए और विश्राम गृह बनवाए। इसके अतिरिक्त उन्होंने मनुष्य व जानवरों की चिकित्सा की भी व्यवस्था की थी, ठीक है। उसने क्या किया अशोक ने, अब देखिए यहाँ पर अशोक ने क्या किया यहाँ पर कि जो उन्होंने सड़क बनवाए, फिर से कुएं भी खुदवाए, क्योंकि जनता के लिए जो कुएं क्या हैं बहुत ज़रूरी थी उस समय, क्योंकि आज की तरह नल की व्यवस्था नहीं हुआ करती थी। विश्राम गृह थी जहाँ पर लोग ठहर सकते थे। इसके इसका जो अतिरिक्त है यानी जो है मनुष्य व जानवरों की चिकित्सा की भी जो है उन्होंने व्यवस्था की थी। तो जो सारी बातें हैं वो अशोक से जुड़ी रही हैं, ठीक है। अब देखिए अशोक क्या करते हैं, अपने शिलालेखों के माध्यम से अपने प्रजा के लिए संदेश भी देते हैं। तो इस संदेश को हम लोग देखेंगे, ये जो है संदेश क्या है। लोग लोग जो है विभिन्न अवसरों पर अनुष्ठान करते थे। उदाहरण के लिए जब वे बीमार होते थे, जब उनके बच्चे का विवाह होता था, ठीक है, यानी जब जब मतलब कोई व्यक्ति बीमार हो रहा है, जो है उसके बच्चे का विवाह हो रहा है, बच्चे के जन्म और जो है जब यात्रा शुरू करते हैं तो वे तरह तरह के अनुष्ठान करते हैं। ये कर्मकांड किसी काम के नहीं। अशोक बता रहे हैं कि जो सारे जो जो ये जो कर्मकांड जो मनाया जा रहा है, इसी को कर्मकांड कहा गया है कि जैसे बच्चे पैदा होने पर जो है मतलब एक यज्ञ करना, यज्ञ का मतलब कि एक जो है एक तरह से अनुष्ठान करना, ठीक है, एक तरह से पार्टी करना, बड़ी बड़ी पार्टियां करनी। बच्चे जब जन्म ले रहे हैं तब, बच्चे जब बड़े हो रहे हैं तब, बच्चे जब यात्रा पर जा रहे हैं तब, बच्चे जब शिक्षा लेने जा रहे हैं तब, ये सब हम लोगों ने जो है ऐसा होता था। तो अशोक इसको क्या कर रहे हैं, इसको ये जो कर्मकांड है किसी काम के नहीं है, तो अशोक बता रहे हैं इसके बदले यदि लोग दूसरी रीतियों को माने तो वह ज़्यादा फलदायी होंगे। वे अन्य प्रकार की रीतियाँ क्या हैं, ये हैं। अब ये जो जो रीतियों की जो बात कर रहे हैं अशोक, तो वो रीतियाँ कौन कौन सी हैं, उस रीतियों की बात कर रहे हैं। यानी अशोक क्या कर रहे हैं कि अशोक का मानना यह है कि आप जो है कर्मकांडों में उलझे हुए हैं और जो अनुष्ठानों में जो भारी भारी जो अनुष्ठान जो कर रहे हैं आप वहाँ पर उलझे हुए हैं, उसके बजाय आप इन रीतियों को माने। उन वो रीतियाँ क्या हैं, तो वो रीतियाँ हैं अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, ठीक है। आप क्या करें कि जो है बड़े बड़े अनुष्ठानों की जगह क्या करें, अपने दासों से, अपने मजदूरों से क्या करें, एक अच्छा व्यवहार रखें।
बड़ों का आदर करना, जैसे बड़ों का क्या करें आप लोग, सम्मान करें, सभी जीवों पर दया करें, ब्राह्मणों तथा श्रमणों को दान दें, यानी जो ब्राह्मण हैं, जो जो भिक्षु लोग हैं, उसको क्या करें आप लोग, दान दान दें, ठीक है। अपने धर्म की प्रशंसा या दूसरों के धर्म की निंदा करना दोनों ही बातें गलत है। आप सोच सकते हैं कि जो अशोक हुआ करते थे तो अशोक जो है कितनी दूरदृष्टि जो है उनकी है कि मतलब आप जो है अपना धर्म तो मानिए कोई दिक्कत नहीं है, पर आप दूसरे धर्म की बुराई भी नहीं करिए और दूसरे धर्म के बारे में हस्तक्षेप न करें, क्योंकि हर प्रत्येक व्यक्ति का अपना अपना धर्म हो सकता है। और जो है आप जो है आपको जो है किसी अन्य के व्यक्ति के धर्म को निंदा करने की अधिकार नहीं है। ये कौन कह रहा है? अशोक अशोक कह रहा है। जैसे आज हम लोग के पास क्या है, संविधान में आप लोग देखते हैं कि जो आर्टिकल बनाई गई है जो धार्मिक स्वतंत्रता को लेकर, तो जो हम लोग को आधुनिक काल में देखने को मिलती है वो जो है प्राचीन काल में आज से छब्बीस सौ साल पहले अशोक ने कर दिखाया था, ठीक है। हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म की बड़ाई और दूसरों के धर्म की बुराई करता है तो वह वास्तव में अपने धर्म का ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहा है, ठीक है। यह अशोक का मानना था। इसलिए हर किसी को दूसरे धर्म के प्रमुख विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उसका आदर करना चाहिए। यानी सिंपल सा अशोक का मानना यह है, इस अभिलेख से ये जो है सीख मिलती है और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आप जो है धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, व्यक्तिगत जो अनुष्ठान करते हैं, आपकी जब शादी होती है तो अनुष्ठान करते हैं, बच्चे होते हैं तो अनुष्ठान करते हैं, और जितनी सारी जो है अपने जो एक तरह से कर्मकांड जो बताए गए हैं, जितने सारे कर्मकांड हैं, आप उन कर्मकांडों के बाद जो है कर्मकांडों के बदले आप क्या करिए, आप जो है नैतिकता की पूजा करिए, नैतिक बनिए, ठीक है। बड़ों का आदर करिए, मजदूरों का आदर करिए, जो किसान है उनका आदर करिए, सबका जो है क्या करिए, एक आदर रखिए और मन में एक सद्भाव भावना रखिए और दूसरों की धर्म की बुराई ना करिए, निंदा नहीं करिए और अपने धर्म को भी आगे बढ़ाइए। परंतु अपने धर्म को आगे बढ़ाने के लिए दूसरे के धर्म के जो व्यक्ति है उसको टांग खींच लेना यह सही नहीं है। तो ये जो अशोक अपने इस शिलालेख में बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ भाषाएं दी गई हैं। ये आरंभिक ब्राह्मी है, ये देवनागरी हिंदी है, ये बांग्ला है, ये मलयालम है, ये तमिल है। अब देखिए मैं यहाँ पर जो है ये चैप्टर तो हम लोगों का कंप्लीट हो चुका है, लेकिन इसको कंप्लीट इसको तब कहेंगे जब हम लोग क्या करेंगे, ये सिल्क रूट पढ़ लेंगे। अब देखिए बुक में क्या दिया है ना कि देखिए जैसे आप बुक बुक खोल कर पढ़ेंगे तो वहाँ पर इसको इसको दोनों जोड़ कर रखा है, लेकिन यहाँ पर हम लोग को जो है यहाँ पर पीडीएफ में क्या हुआ हुआ है, इसको अलग अलग कर दिया, इसलिए थोड़ा सा आपको समझने में दिक्कत हो सकती है, ठीक है। ये क्या है मैं बता दूं आपको कि जो है सिल्क रूट है, यहाँ से जो है व्यापार हुआ करता था। जो यहाँ से जो लाइनें बनी है ना, यानी जो जो रेड लाइन जो है ये मार्ग चीनी शासकों के नियंत्रण में था। यानी देखिए जो जो ये रेड लाइन है ना, जो रेड लाइन है, ये रेड लाइन कहाँ किसके नियंत्रण में है, ये जो रेड लाइन है वह चाइना के नियंत्रण में हुआ करती थी। अब यहाँ से ये रखिए और यहाँ से अब इसको अटैच करिए, थोड़ा इधर से फिगर उल्टा हो गया, ये भारत से यहाँ से आप समझ सकते हैं। ये हम लोग क्या है, ये जो है प्राचीन भारत है अशोक के समय का। और इस समय जो ये जो जितने रेड लाइन है ना, जैसे आज देखिए, आज भी ये जो रेड लाइन है, ये सब किसके किसके कब्जे में हुआ करते थे, तो चाइना के। और भी हम लोग देख लेते हैं, ये मार्ग जो है कुषाणों के नियंत्रण में थी, ये जो है कुषाणों के नियंत्रण में थी जिसे, ठीक है, ये अध्याय आठ में भी हम लोग पढ़ेंगे। ये जो कुषाणों के जो है अधिकार में थी, कौन सा, जो ये जो दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग देख लेते हैं कि कुषाणों के जो है अधीन क्या रही हैं। ठीक, ये जो जो ब्लू लाइनें दिखाया गया है ना इसमें, ठीक है, आप यहाँ से देख लेंगे तो ये जो ब्लू लाइनें हैं वो क्या है, तो वो कुषाणों के अंडर हैं। और जो ये वाली जो लाइनें आपको जहाँ जहाँ देखने को मिलेगी, ये महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग है। और जो ये जो लाइन है, ये मार्ग ईरान और शासकों के नियंत्रण में था, जिसे आप फारस कहते हैं। तो फारस को देखने के लिए आप यहाँ से इसको इसको यहाँ से देख लेते हैं। जो मेन में लाइनें हैं आप यहाँ से देख सकते हैं, जो फारस है, ये जो फारस की जो लाइनें बनी हुई है किसके नियंत्रण में है, तो ये ईरान के नियंत्रण में है। इन मार्गों पर रोमन शासकों का नियंत्रण था। यानी ये जो सिस्ट, जो ये जो जो लकीरें बनी हुई हैं, यानी ये जो आपको दिख रहा होगा हल्का हल्का सा, ठीक है, कहाँ से देख रहे हैं ना आप लोग, ऐसे जो यहाँ से लाइनें बनी हुई हैं, आप बुक में देखिएगा क्योंकि पीडीएफ में ये एक साथ रहता तो मैं अच्छे से समझा पाता, लेकिन ये अलग अलग होने के कारण आपको कन्फ्यूजन क्रिएट हो रहा है यहाँ से। तो आप लोग यहाँ से देख लेंगे। बाकी हम लोग का चैप्टर ये कंप्लीट हो चुका है, फिर नेक्स्ट हम लोग जो है नेक्स्ट चैप्टर से स्टार्ट करेंगे। सो फ्रेंड्स, आज क्लास में बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।